भारतीय रिये ये न कभी थमती है न कभी थकती है हर समय देश सेवा में तक पर रहती है महमारी की समय भी इसने देश के एक जुट प्रयासों को दी मजबूती मेडिकल सामान और खाद्यान आपूर्ती सुनिश्चित की और दूर फसे लोगों को सहसमान घर पहुचाया भारतीय रेल का नेटवर्क काफी बड़ा है पर समय के साथ यात्री और मालगाडियों की लगातार बढ़ती संख्या से गती प्रभावित हुई है इस जटिल समस्या के निदान हे दू प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की विजनरी लीड़ुशिप में रेलवे को आधुनिक वद्दक्ष बनाने के लिए लगातार कदम उठाए गए है ताथियों बिते छे साल से भारतिय रेल को नए भारत की आकांचाओं और आत्मन निर्भर भारत की अपिक्षाओं के अनुरूप ढालने का प्रयास किया जा रहा इस कड़ी में एक महत्वपूर पहल है फ्रेट कोरिडोर्स का तेज गती से निर्माण 81,000 करोड की लागत वाले विकास के दो कोरिडोर्स वेस्टर्न एवं इस्टर्न डेडिकेटिड फ्रेट कोरिडोर वेस्टर्न डेडिकेटिड फ्रेट कोरिडोर 1506 किलोमीटर लंबा है वो जोड़ेगा JNPT मुंबई को दाधरी उत्तर प्रदेश से वहीं इस्टर्न डेडिकेटिड फ्रेट कोरिडोर 1875 किलोमीटर लंबाई दैकर लुध्याना पंजाब को दानकुनी पश्चिम बंगाल से जोड़ेगा डेडिकेटिड फ्रेट कोरिडोर्स का काम जो सालों से सुस्त पड़ा था उस पर 2014 के बाद पहले के मुकाबले 11 गुना से भी अधिक पूजी निवेश की गई है इस निवेश से जहां एक ओर सालों से अटके ट्रैक लिंकिंग और विद्यूति करण का काम तीजी से पूरा हुआ वहीं दूसरी ओर दोनों कोरिडोर्स का निर्मान उच्च तकनीक, गुणवत्ता और सटीक प्लानिंग से हो रहा है इसलिए आज पूर्वी डेडिकेटिट फ्रेट कोरिडोर में न्यू भावपूर से न्यू खुर्जा तक 351 किलोमेटर का ट्रैक संचालन हीतु पूर्थ तयार है और साथ ही तयार है दुनिया के सबसे बड़े एवं सर्वोत्तम कंट्रोल सेंटर्स में से एक प्रियाग राज का अत्याधुनिक तकनीक से लैस ओपूरेशन कंट्रोल सेंटर्स इन दोनों कॉरिडोर्स के निर्माज से माल धुलाई की लागत में कमी आएगी क्रिशी और प्रात्मिक क्षेत्र को बढ़ावा मिलेगा नए औद्योगिक क्षेत्र विक्सित होंगे सडक माल, सुगम और रेल फाटक रहित होंगे जादा माल धोने वाली माल गाडियों की संख्याब बढ़ेगी और नए शक्तिशाली रेल इंजन और लंबी गाडियों से अतिरिक्त क्षमता का स्रिजन होगा आज प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी करने जा रहे हैं इस्टर्न डेडिकेटिट फ्रेट कोरिडोर के न्यू भावपूर न्यू खुर्जा खंड को देश को समर्बद ओपरेशनल कंट्रोल सेंटर का शुभारंब एवं इस खंड पर माल गाडी को हरी जंडी दिखाकर रवान प्रदान मंत्री जी इस अवसर पर प्रेरक संबोधन से हम सभी का मार्क दर्शन करें माननिय प्रदान मंत्री जी उत्तर प्रदेश की राजपाल, श्रीम्रती आनंदीवेन पटेल मुह्ख मंत्री स्रीमान योगी आधित्यनाच जी केंद्रिय रेल मंत्री भाई प्यूश गोएल जी संसग में बेरे सभी सहयोगी गाण यूपी सरकार के मंत्री गाण कारकम से जुड़े अन्य सभी वरिष्ट महानुभाव भाईयो और भेनो आज का दिन भारती रेल के गवरोशाली अतीत को 21 सदी की नई पहचान देने वाला है भारत और भारती रेल का सामर्थ बढ़ाने वाला है आज आजादी के बात का सबसे बड़ा और आधुनिक रेल इंफरस्ट्रक्टर प्रजेक धराप्तल पर उतरते हम देख रहे हैं साथियों आज जब खुर्जा भाव पर फ्रेट कोरिडर रूट पर जब पहली मालगाडी दोड़ी तो उसमें नए भारत की आत्मनिरभर भारत की गुंज और गर्जना स्पस्ट सुनाई दी प्रयाग राज में आपरेशन कंट्रोल सेंटर भी नए भारत के नए सामर्थ का प्रतीख है ये दुनिया के बहतरीन और आधुनिक कंट्रोल सेंटर में से एक है और ये सुनकर किसी को भी गर्व होगा कि इसमें मेनेजमेंट और डेटा से जुड़ी जो टेकनोलोजी है वो भारत में ही तैयार की गई है भारती योने ही उसको तैयार किया है भावी और भेनों इंफ्रास्ट्रक्चर किसी भी राष्ट के सामर्थ का सबसे बड़ा स्त्रोथ होता है इंफ्रास्ट्रक्चर में भी कनेक्टिविटी राष्ट की नसे होती है नाडिया होती है नसे होती हैं, उतना ही स्वास्थ और सामर्थवान कोई राष्ट होता है। आज जब भारत दुनिया की बड़ी आर्थिक ताकत बनने के राष्टेपर की तरफ तेजी से आगे बढ़ रहा है। तब बहतरीन कनेक्टिविटी देश की प्रात्मिक्ता है। इसी सोच के साथ बिते छे सालों से भारत में आधुनिक कनेक्टिविटी के हर पहलू पर फोकस के साथ काम किया जा रहा है। हाइवे हो, रेलवे हो, एरवे हो, बाटरवे हो या फिर आइवे आर्थिक रप्तार के लिए जरूरी इन पांचों पहियों को ताकत दी जा रही है, गती दी जा रही है। इस्टन डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर, इसके एक बड़े सेक्षन का लोकारपन भी इसी दिशा में बहुत बड़ा कदम है। साथियों, ये डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर, इनको अगर सामान ने बोल चाल की भाशा में कहें, तो माल गाड़ियों के लिए बने विशेश ट्रेक हैं, विशेश व्यवस्ताएं हैं। इनकी जरुरत आखिर देश को क्यों पड़ी हैं, हमारे खेत हो, उद्योग हो, या फिर बाजार, ये सब माल डुलाई पर निर्भर होते हैं। कहीं कोई फसल उखती हैं, उसको देश के अलगले हिस्सों में पहुंचाना पड़ता है, एक्सपोर्ट के लिए बंदर गाहों तक पहुंचाना पड़ता है, उसी तरह उद्योगों के लिए कहीं से कच्चा माल समंदर के रास्ते से आता है, उद्योग से बना माल बाजार पहुंचना ना होता है या फिर एक्सपोर्ड के लिए उसको फिर बंदर गाहों तक पहुंचना पड़ता है इस काम में सबसे बड़ा माध्यम हमेशा से ही रेलवे रही है जैसे जैसे आबादी बढ़ी अर्थववस्ता बढ़ी तो माल दूलाई के इस नेटवर्क पर दबा आ गया समस्या ये थी कि हमारे हां यात्रियों की ट्रेने और माल गाडिया दोनों एकी पट्री पर चलती है माल गाडी की गती धीमी होती है ऐसे मैं माल गाडियों को रास्ता देने के लिए यात्री ट्रेनों को स्टेशन पर रोका जाता है इससे पैसेंजर ट्रेन भी समय पर नहीं पहुँच पाती है और मालगाड़ी भी लेट हो जाती है मालगाड़ी की गती जब दीमी होगी जगह जगह रोक टोक होगी तो जाहिर है ट्रांस्पोर्टेशन की लागत ज़ादा होगी इसका सीधा असर हमारे खेती, खनी जुदपाद और अउद्यों की जुदपादों की कीमत पर पड़ता है महंगे होने के कारण वो देश और विदेश के बाजारों में होने वाली परदा में टीक नहीं पाते हैं हार जाते हैं भाई और बहनों इसी स्थित्य को बदलने के लिए Fret Corigator की योजना बनाई गई शुरू में दो dedicated freight corridor तैयार करने की योजना है पूर्भी dedicated freight corridor पंजाब के उद्योगिक सर लुधियाना को पस्चिम मंगाल के दानकुनी से जोड रहा है सेंकडो किलोमेटर लंबे इस रूट में कोईला खाने हैं, थर्मल पावर प्लांट है, अउद्योगिक शहर है, इनके लिए फीडर मार्ग भी बनाए जा रहे हैं वहीं पस्ची में डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर महाराष्ट में जेन पिटी को उत्तर पंदेश के दादरी से जोडता है लगवग 1500 किलोमीटर के इस कोरिडोर में गुजरात के मुंद्रा, कांडला, पीपावाव, दहेज और हजीरा के बड़े बंदर गाहों के लिए फिडर मार्ग होंगे इन दोनों फ्रेट कोरिडोर के इजगीद दिल्ली, मुंबई इंडस्ट्रियल कोरिडोर और अमुर्शर, कोलकाता इंडस्ट्रियल कोरिडोर भी विक्सित किये जा रहे हैं इसी तरह उत्तर को दक्षिन से और पूरप को पस्चिम से जोडने वाले ऐसे विशेश रेल कोरिडोर से जुड़ी जरूरी प्रक्रियाएं पूरी की जा रहे हैं भावी और बहनों, माल गाड़ियों के लिए बनी इस प्रकार की विशेश चुविधाओं से एक तो भारत में यात्री ट्रेन की लेट लतिफी समस्या कम होगी दूसरा ये कि इससे माल गाड़ी की स्पीड भी तीन गुना से ज़्यादा हो जाएगी और माल गाड़ियां पहले से दो गुना तक सामान की डुलाई कर पाएगी क्योंकि इन ट्रेक पर डबल डेकर यानि डिब्बे के उपर डिब्बा ऐसी माल गाड़ियां चलाई जा सकेगी माल गाड़िया जब समय पर पहुँचती और पहुँचेगी तो हमारा लॉजिस्टिक नेटवर्क सस्ता होता जाएगा हमारा सामान पहुंचाने का जो खर्च है वो कम होने के काम सामान सस्ता होगा जिसका हमारे निर्यात को लाब होगा यही नहीं देश में उद्योग के लिए बहतर माहोल बनेगा इस अब डूइंग बिजनेस बढ़ेगी निवेश के लिए भारत और आकरशक बनेगा देश में रोजगार के स्वरोजगार के अनेक नए अवसर भी तैयार होंगे साथियों यह फ्रेट कोरिडोर आत्म निर्भर भारत के बहुत बड़े माध्यम बनेंगे उद्योग हो व्यापार कारोबार हो किसान हो या फिर कंजुमर हर किसी को इनका लाब मिलने वाला है लुद्याना और वारानसी का कपड़ा निर्माता हो या फिरोजपुर का किसान अलिगड का ताला निर्माता हो या राजस्तान का संग्यमर्मर कारोबारी मलीहाबाद का आमुत्पादग हो या कानपूर और आगरा का लेदर उद्ध्योग बदोई का कालिन उद्ध्योग हो या फिर फरिद्धाबाद की कार इंडुस्ट्री हार किसी के लिए ये आउसर ही आउसर लेकर आया है विशेश तोर पर अउद्ध्योगी गुरूप से पीछे रह गए पूर्वी भारत को ये फ्रेट कोरिडोर नई उर्जा देने वाला है इसका करीब करीब 60 प्रतिशत हिस्सा यूपी में है इसलिए यूपी के हर छोटे बड़े उद्ध्योग को इससे लाब होगा देश और विदेश के उद्ध्योगों में जिस प्रकार यूपी के प्रति आकर्शन बीते सालों में पैदा हुआ है वो और अधिक बड़ेगा भाईयों और भेनों इन डेडिकेटेर फ्रेट कोरिडोर का लाब किसान रेल को भी होने वाला है कल ही देश में सौवी किसान रेल की शुरुवात की गई है किसान रेल से वैसे भी खेती से जुड़ी उपच को देश भर के बड़े-बड़े बाजारों में सुरक्षित और कम किमत पर पहुंचाना संबभ हुआ है अब नएव फ्रेट कोरिडोर में किसान रेल और भी तेजी से अपने गंतवेपर पहुंचेगी उत्तर प्रदेश में भी किसान रेल से अनेक स्टेशन जुड़ चुके हैं और इनमें लगातार बढ़ोत्री की जा रही है उत्तर प्रदेश के रेल वे स्टेशनों के पास बंडारण और कोर्ड स्टोरिज की कैपसिटी की बढ़ाई जा रही है यूपी के 45 माल गोदामों को आधुनिक सुभीदाओं से युक्त किया गया है इसके अलावा राज में आठ नए गूर्ट शेड़ भी बनाए गए है वही उत्तर प्रदेश में वाराणसी और गाजीपूर में दो बड़े परिशबल कार्गो सेंटर पहले ही किसानों को सेवा दे रहे हैं इनमें बहुती कम दरों पर किसान, फल्क, सब्जियां जैसी जल्दी खराब होने वाली अपनी उपयच स्टोर कर सकते हैं साथियों जब इस प्रकार के इंफास्रेक्टर से देश को इतना फाइदा हो रहा है तो सवाल ये भी उड़ता है कि आखिर इसमें इतनी देरी क्यों हुई ये प्रोजेक्ट 2014 से पहले जो सरकार थी उसकी कारे संस्कृति का जीता जागता प्रमान है साल 2006 में इस प्रोजेक्ट को मंजुरी दी गई थी उसके बाद ये सिर्फ कागजों और फाइलों में ही बनता रहा केंद्र को राज्जों के साथ जिस गंबीरता से बात्तित करनी चाहिए थी जिस अरजंसी से समबाद होना चाहिए था वो किया ही नहीं गया नतीजा ये हुआ कि काम अटक गया लटक गया भटक गया सिती ये थी कि साल 2014 तक एक किलोमेटर ट्रेक भी नहीं बीचा गया एक किलोमेटर भी नहीं जो इसके लिए पैसा भी स्विक्रुथ हुआ था वो सही तरीके से खर्च नहीं हो पाया साथियों 2014 में सरकार बनने के बाद इस प्रोजेक के लिए फिर से फाइलों को खंगाला गया अधिकारियों को नए सिरे से आगे बढ़ने के लिए कहा गया तो बजेट करीब करीब ग्यारा गुना यानि पैतालीस हजार करोड पे से अधिक बढ़ गया प्रगती की बैटकों मैं मैंने खुद इसकी मोनिटिरिंग की इससे जुडे स्टेक होल्डर से समबात किया समिख्षा की केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों से भी संपर्क बढ़ाया उन्हें प्रेरीत प्रोथ्षाहित किया हम नई टक्नोलोजी भी लाएगे इसी का प्रणाम है कि करीब ग्यारा सो किलोमेटर का काम अगले कुछ महिनों में पूरा हो जाएगा सोचिए आठ साल में एक भी किलोमेटर नहीं और छे साथ साल में ग्यारा सो किलोमेटर भाई और बहनों इन्फा स्ट्रक्चर पर राजनितिक उदासिंता का नुक्षान सिर्फ फ्रेट कोरिडोर को ही नहीं पूठाना पड़ा है पूरे रेलिवे से जुड़ा सिस्टिम ही इसका बहुत बड़ा भुक्त भोगी रहा है पहले फोकस ट्रेनों की संख्या बढ़ाने पर रहता था ताकि चुनाओं में उसका लाब मिल सके लेकिन जिस पट्रियों पर ट्रेन को चलाना था उन पर निवेशी नहीं किया जाता था रेल नेटवर्क के आदुनी करण को लेकर वो गंबीरता ही नहीं थी हमारी ट्रेनों की स्पीड बहुत कम थी और पूरा नेटवर्क जान लेवा मानव रहीत फाटकों से भरा हुआ था साथियों हमने 2014 के बाद इस कार्यशली को बढ़ला इस सोच को बढ़ला अलग से रेल बजेट की विवस्ता को खत्म करते हुए हमने एलान करके भूल जाने वाली राजनीतु को बदला हमने रेल ट्रेक पर निवेश्ट हिया रेलिवे नेटवर्क को हजारों मानव रहीत फाटकों से मुक्त किया रेलिवे ट्रेक को तेज गती से चलने वाली ट्रेनों के लिए तयार किया रेलिवे नेटवर्क के चौड़ी करण और बिज़ी करण दोरों पर फोकस किया आज बंदे भारत एक्सप्रेस जैसी सेमी हाइस्पीट ट्रेन भी चल रही है और भारतिय रेल पहले से कहीं अधिक सुरप्शित भी हुई है साथियों बीते सालों में रेलिवे में हर स्तर पर रिफॉर्म्स किये गए हैं रेलिवे में स्वच्छता हो बहतर खाना पिना हो या फिर दूसरी सुविदाएं फर्क आज साप नजर आता है इसी तरह रेलिवे से जूड़ी मैनुफेक्टरिंग में भारत ने आप मंदिर भरता की बहुत बड़ी चलांग लगाई है भारत आदुनिक ट्रेडों का निर्मान अब अपने लिए भी कर रहा है और निर्याद भी कर रहा है यूपी की ही बात करें तो वाराण से स्थीत लोकोमोटिक वर्ट्स भारत में इलेक्टरिक एंजिन बनाईने वाला बड़ा सेंटर बन रहा है राय बरेली की मोडन कोच फेक्टरि को भी बीते छे सालों में डेंटिंग पेंटिक की भुमिका से हम बहार निकाल कर लाए हैं यहां अब तक पांच हजार से जादा नए रेल्वे कोच बन चुके हैं यहां बनने वाले रेल कोच अब विदेशों को भी निर्यात किये जा रहे हैं भाई और भेनों हमारे अतीत के अनुभव बताते हैं कि देश के इंफरसक्चर के विकास के उस विकास को राज नीती से दूर रखा जाना चाहिए देश का इंफरसक्चर किसी दल की विचारधारा का नहीं देश के विकास का मार्ग होता है यह पांच साल की पोलिटिक्स का नहीं बलकि आने वाली अनेकों पीडियों को लाब देने वाला मिशन है राज नीतीक दलों को अगर स्पर्धा करनी ही है तो इंफरस्ट्रेक्चर की क्वालिटि बेस पर्दा हो स्पीड बेस पर्दा हो स्केल को लेकर के स्पर्दा हो मैं हाँ एक और मानसिक्ता का भी जिक्र करना जरूरी समरता हूँ जो अक्षर हम प्रदर्शनों और अंदलोनों के दोरान देखते हैं ये मानसिक्ता देश के इन्फरस्ट्र को देश की संपत्ति को नुक्सान पहुँचाने की है हमें याद रखना चाहिए कि इन्फरस्ट्र ये संपत्ति किसी नेता की किसी दल की किसी सरकार की नहीं है ये संपत्ति देश की है ये संपत्ति आप की है देश के नागरीकों की है हमारे हर गरीब का हर करदाता का मद्यमबर का समाज के हर वर्क का इसके पीछे पसीना लगा हुआ है उसका पैसा लगा हुआ है गरीब ने अपने पेट काट करके पैसा दिया है तब सब बनता है इसको लगने वाली हर चोट देश के गरीब देश के सामान ने जन को चोट है इसलिए अपना लोकतांत्रिक अधिकार जताते हुए अमें अपने राष्ट्रिय दाइत्व को भी नहीं भूलना चाहिए साथियों जिस रेलवे को अक्सर निशाना बनाये जाता है वो किस सेवा भाव से मुश्किल परिस्तितियों में भी देश से काम आती है ये कोरोना काल में दिखा है मुश्किल में फसे समीकों को अपने गाउं तक पहुचाना हो दवा और राष्ट्र को देश के कोने कोने तक ले जाना हो या फिर चलते फिरते कोरोना अस्पताल जैसी सुविदा देना हो रेल्वे के पूरे नेट्वर्क का सभी कर्मचारियों का ये सेवा भाव देश हमेशा याद रखेगा यही नहीं इस मुश्किल समय में रेल्वे ने भार से गाउं लोटे स्रमिक साथियों के लिए एक लाग से जादा दिनों का रोजगार भी सुजित किया है मुझे विश्वास है कि सेवा, सद्भाव और राष्ट के समरुद्ध के लिए एक निष्ट प्रयासों का ये मिशन अनवरत चलता रहेगा एक बार फिर यूपी सहीत देश के तमाम राज्यों को फ्रेट कोरिडोर की नई सुविधा के लिए अनेक अनेक शुबकामनाय देता हूं और रेलेवे के सभी साथ्यों को भी शुबकामनाय देने के साथ साथ उनसे भी आगर करूंगा इस फ्रेट कोरिडोर का आगे का काम भी हमें तेज गती से चलाना है 2014 के बाद जो गती हम लाए थे आने वाले दिनों में उससे भी जादा गती लानी है उसलिए मेरे रेलेवे के साथ ही जुरूर देश की आशा पेक्षा पूरी करेंगे इस विश्वास के साथ आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई बहुत धन्यवाद